दोस्तों, अभी कल हमने Mulk Raj Anand जी के लाइफ और उनके वर्क पर चर्चा करी थी और आज की वीडियो में हम Mulk Raj Anand जी के लाइफ और वर्क से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को देखने जा रहे हैं और ये क्वेश्चन दोस्तों आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं। तो आइए जानते हैं हमारा पहले क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो हमारे पहला क्वेश्चन में पूछा गया है कि Mulk Raj Anand was born on twelfth December, यानी Mulk Raj Anand जी का जन्म 12 दिसंबर और इनमें से किस किस ईयर में हुआ था। तो Mulk Raj Anand जी का जन्म दोस्तों 12 दिसंबर 1905 में हुआ था। तो यहाँ पर जो ऑप्शन डी है 1905 इज़ करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ही वॉज बॉर्न एट, यानी Mulk Raj Anand जी का जन्म कहाँ पर हुआ था। तो उनका जन्म हुआ था दोस्तों पेशावर में। तो ऑप्शन यहाँ पर जो पहला वाला है पेशावर इज़ करेक्ट। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा जा रहा है the name of his father was, यानी Mulk Raj Anand जी के फादर का यानी पिताजी के पिताजी का क्या नाम था। तो Mulk Raj Anand जी के पिताजी का नाम था लालचंद आनंद। ऑप्शन यहाँ पर जो बी है लालचंद आनंद इज़ करेक्ट। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा गया है कि ही रिसीव्ड हिज एजुकेशन एट, यानी Mulk Raj Anand जी ने अपनी शिक्षा कहाँ से प्राप्त करी थी। तो Mulk Raj Anand जी ने दोस्तों अपनी शिक्षा खालसा कॉलेज अमृतसर से करी थी। तो यहाँ पर जो ऑप्शन लास्ट वाला है डी वाला, Khalsa college Amritsar is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें पूछा जा रहा है, इसमें पूछा जा रहा है कि the poet philosopher who made a deep influence on his life and thought was, यानी कि जो Mulk Raj Anand जी हैं उनके जीवन और उनके थॉट यानी विचारों पर किस पोएट फिलोसोफर का बहुत ही डीप इन्फ्लुएंस यानी कि बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा था। तो दोस्तों जिनका बहुत ही गहरा प्रभाव पड़ा था Mulk Raj Anand जी के लाइफ और थॉट पर, उनका नाम था इकबाल। तो इकबाल जी जो हैं इनका Mulk Raj Anand जी जब खालसा कॉलेज में थे, जब खालसा कॉलेज अमृतसर में पढ़ाई कर रहे थे, तब ये इनसे मिले थे और इस दौरान ये Mulk Raj Anand जी इनसे बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए थे और Mulk Raj Anand जी के लाइफ और जो उनका थॉट था यानी कि उनके विचारों पर बहुत गहरा प्रभाव पड़ा था इकबाल जी का। तो यहाँ पर जो बी वाला ऑप्शन है इकबाल इज़ करेक्ट।
और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि Untouchable was written in the year, यानी कि मुल्क राज जी की जो जो फर्स्ट नॉवल है अनटचेबल, ये कब लिखी गई थी? तो दोस्तों ये नॉवल लिखी गई थी आपकी 1932 में। तो यहाँ पर सी वाला ऑप्शन करेक्ट है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया दोस्तों, इसमें पूछा जा रहा है कि coming back to India Mulk Raj Anand passed some time in, यानी जब Mulk Raj Anand जी भारत आए थे तो उन्होंने कुछ समय बिताया था, इनमें से कहाँ पर उन्होंने कुछ समय बिताया था ये बताना है। तो Mulk Raj Anand जी दोस्तों जब भारत आए थे 1932 में तो उन्होंने साबरमती आश्रम में अपना कुछ समय बिताया था गांधी जी के साथ। तो यहाँ पर ऑप्शन जो ए वाला है साबरमती आश्रम इज़ करेक्ट. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा जा रहा है कि his first novel Untouchable was inspired by, यानी Mulk Raj Anand जी की जो फर्स्ट नॉवल थी अनटचेबल वो किससे इंस्पायर्ड थी? तो दोस्तों ये नॉवल इंस्पायर्ड थी महात्मा गांधी जी से। तो यहाँ पर जो ऑप्शन ए है महात्मा गांधी इज़ करेक्ट. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसमें पूछा जा रहा है कि अनटचेबल वॉज पब्लिश्ड इन, यानी Mulk Raj Anand जी की जो नॉवल है अनटचेबल ये कब पब्लिश हुई थी? तो दोस्तों ये नॉवल पब्लिश हुई थी आपके 1935 में, यानी 1935 में। तो यहाँ पर जो बी वाला ऑप्शन है 1935 इज़ करेक्ट. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा जा रहा है कि Mulk Raj Anand was awarded the International Peace Prize for for world peace in, यानी Mulk Raj Anand जी को इंटरनेशनल इंटरनेशनल जो पीस प्राइज़ मिला था ये कब मिला था, यानी उन्हें इंटरनेशनल पीस प्राइज़ से कब सम्मानित किया गया था? तो Mulk Raj Anand जी को दोस्तों इंटरनेशनल जो पीस प्राइज़ था ये मिला था उन्नीस सौ तिरपन में। तो यहाँ पर जो ऑप्शन बी है 1953 इज़ करेक्ट. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इसमें पूछा जा रहा है कि he was awarded Padma Bhushan in, यानी Mulk Raj Anand जी को पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया था या उन्हें पद्म भूषण कब मिला था इनमें से? तो दोस्तों Mulk Raj Anand जी को पद्म भूषण मिला था उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी सेवन में उनको मिला था। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी वाला है 1967 is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि Mulk Raj Anand was a an, यानी Mulk Raj Anand जी इनमें से क्या हैं। तो दोस्तों जब हमने इनकी बायोग्राफी को पढ़ रहे थे हम कल, तो उसमें हमने देखा था कि वो जो Mulk Raj Anand जी थे वो एक नॉवलिस्ट भी थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर भी थे और एक क्रिटिक भी थे। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन में लिखा है novelist, short story writer, art critic और ऑल ऑफ these, यानी कि इनमें से ये सभी। तो दोस्तों Mulk Raj Anand जी नॉवलिस्ट हैं, शॉर्ट स्टोरी राइटर हैं, आर्ट क्रिटिक हैं, तो ये वाला जो ऑप्शन है all of these is correct. Here option D is right. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें पूछा जा रहा है, तो इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है दोस्तों कि in which subject Mulk Raj Anand was awarded PhD degree, यानी कि किस सब्जेक्ट, किस विषय में Mulk Raj Anand जी को पीएचडी डिग्री से सम्मानित किया गया था या उनको पीएचडी डिग्री की उपाधि दी गई थी। तो Mulk Raj Anand जी ने दोस्तों अपने जो फिलॉसफी सब्जेक्ट था उसमें पीएचडी करी थी। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी वाला है फिलॉसफी इज करेक्ट। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें पूछा जा रहा है कि from which university did Mulk Raj Anand earn PhD in philosophy, यानी Mulk Raj Anand जी ने विच यूनिवर्सिटी यानी किस यूनिवर्सिटी से पीएचडी डिग्री फिलॉसफी में करी थी। तो दोस्तों इन्होंने पीएचडी करी थी कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से। तो यहाँ पर Cambridge University option B is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें पूछा जा रहा है कि what is the name of his first novel, यानी Mulk Raj Anand जी की फर्स्ट नॉवल का नाम क्या है। तो Mulk Raj Anand जी की जो फर्स्ट नॉवल है दोस्तों वो आपको पता ही है कि अनटचेबल है, जो कि 1935 में पब्लिश हुई थी। तो यहाँ पर ऑप्शन जो पहला है अनटचेबल इज करेक्ट। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसमें पूछा जा रहा है कि name the first novel of Mulk Raj Anand which carried a preface by E M Forster that won him worldwide recognition, यानी Name the first novel of Mulk Raj Anand, यानी कि Mulk Raj Anand जी के जो फर्स्ट नॉवल है उसका नाम बताना है। और विच कैरिड ऑफ प्रेफस, यानी कि जिसका preface E M Forster ji द्वारा लिखा गया था, that won him world wide recognition, जिससे Mulk Raj Anand जी को, हिम मीन्स Mulk Raj Anand जी को वर्ल्ड वाइड, वर्ल्ड वाइड यानी कि पूरी दुनिया में, रिकग्निशन मतलब, अ, पहचान मिलना। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में ये पूछा जा रहा है दोस्तों कि जो Mulk Raj Anand जी हैं उनकी जो फर्स्ट नॉवल थी उसका प्रेफेस लिखा गया था ई एम फोस्टर जी के द्वारा और उनको वर्ल्ड वाइड यानी पूरी दुनिया में उससे पहचान मिली थी। उस नॉवल का नाम क्या था? तो उस नॉवल का नाम दोस्तों था अनटचेबल, जो कि उनकी फर्स्ट नॉवल थी और उसका प्रेफेस जो लिखा गया था वो ई एम फोस्टर जी द्वारा लिखा गया था और इस नॉवल से इनको वर्ल्ड वाइड यानी पूरी दुनिया में रिकग्निशन यानी कि पहचान मिली थी। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी है अनटचेबल इज करेक्ट। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि Coolie was published in 1936, it was Anand's dash novel, यानी जो कुली है दोस्तों इनकी नॉवल सेकंड नॉवल है और ये आपकी 1936 में पब्लिश हुई थी। तो इससे पहले 1935 में दोस्तों आप जानते ही हैं अनटचेबल पब्लिश हुई थी। तो इसके बाद 1936 में जो पब्लिश हुई थी कुली, तो ये सेकंड नॉवल में आ गई। तो यहाँ पर ऑप्शन जो बी है सेकंड इज़ करेक्ट, यहाँ पर सेकंड भरा जाएगा दोस्तों। और इसका हिंद, हिंदी ये है क्वेश्चन की कि Mulk Raj Anand जी की जो नॉवल है कुली 1936 में जो पब्लिश होती है ये आपकी किसमें आती है, तो सेकंड नॉवल में है ये इनके। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसी तरह से हमारा वो ये है। तो इसमें पूछा जा रहा है दोस्तों, इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि which of the following is not a novel by Mulk Raj Anand, यानी कि इनमें से कौन सी नॉवल है जो Mulk Raj Anand जी द्वारा नहीं लिखी गई है। तो दोस्तों आप जानते ही हैं कि अनटचेबल Mulk Raj Anand जी ने लिखी है और कुली भी उन्हीं ने लिखी है और the village Mulk Raj Anand जी द्वारा ही लिखी गई है, क्योंकि जब हमने कल उनकी बायोग्राफी पढ़ी थी तो हमने उनके वर्क के बारे में भी कल डिस्कस किया था, तो ये सारे नाम उनमें थे।
कुली, विलेज और अनटचेबल, उसमें कांथापुरा नहीं था। दोस्तों ये कांथापुरा जो है ये राजा राव जी द्वारा लिखी गई है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन बी है कांथापुरा, ये नहीं लिखी गई है Mulk Raj Anand जी द्वारा। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि Mulk Raj Anand father Lalchand Anand was a craftsman in Amritsar but later he joined, यानी Mulk Raj Anand जी के जो फादर हैं लालचंद आनंद, वो एक क्राफ्टमैन थे अमृतसर में, बट लेकिन लेटर ही ज्वाइंड, लेकिन बाद में उन्होंने इनमें से क्या ज्वाइन कर लिया था। तो दोस्तों लेटर ही ज्वाइंड, बाद में उन्होंने ब्रिटिश, एक ब्रिटिश इंडियन आर्मी को ज्वाइन कर लिया था। Means he joined Indian army under the British rule as a clerk. तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी वाला है British Indian army is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि which of the following novel is not written by Mulk Raj Anand, यानी Mulk Raj Anand जी के द्वारा इनमें से कौन सी नॉवल नहीं लिखी गई है। तो दोस्तों आप जानते हैं कि ये नॉवल Mulk Raj Anand जी द्वारा लिखी गई है, ये भी उन्हीं के द्वारा लिखी गई है। और ये नॉवल भी दोस्तों आपने कल देखा था उनके वर्क में ये नॉवल भी थी। और ये वाला जो है डी वाला ऑप्शन ये नहीं लिखा गया इनके द्वारा। तो ये वर्क जो है the cat and Shakespeare, ये Mulk Raj Anand जी द्वारा नहीं लिखा गया है। तो ऑप्शन जो लास्ट है ऑप्शन डी, ये करेक्ट है दोस्तों। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें पूछा जा रहा है which one of the following is not the work of Mulk Raj Anand, यानी Mulk Raj Anand जी का ये इनमें से कौन सा वर्क नहीं है। तो दोस्तों आप जानते ही हैं, कल हमने देखा ही था कि ये वाला वर्क Mulk Raj Anand जी का ही है और ये भी है और the village भी है। इनमें से ये वाला वर्क जो है the immortal friend, ये Mulk Raj Anand जी का वर्क नहीं है। तो ऑप्शन जो यहाँ पर फर्स्ट है ए वाला is correct. और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी तरह से हमारा इसमें पूछा जा रहा है कि the big heart is a work of, यानी बिग हार्ट जो वर्क है वो किसका है इनमें से। तो दोस्तों ये Mulk Raj Anand जी का है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी जो है ये करेक्ट है। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तो इसमें पूछा जा रहा है दोस्तों कि when Mulk Raj Anand was born, यानी Mulk Raj Anand जी का जन्म कब हुआ था। दोस्तों इसी तरह से एक क्वेश्चन सबसे पहला हमारा पूछा गया था कि Mulk Raj Anand जी का जन्म 12 दिसंबर को हुआ था, लेकिन किस ईयर में हुआ, हुआ था, उसमें ईयर पूछा गया था, लेकिन यहाँ पर उनका जन्म कब हुआ ये पूछा जा रहा है। तो दोस्तों आप जानते ही हैं कि इसका जो आंसर है वो पहला वाला है, 12 दिसंबर 1905। तो फर्स्ट जो ऑप्शन है 12 दिसंबर 1905 इज़ करेक्ट। और जो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि for which autobiographical work did Mulk Raj Anand win Sahitya Akademi award, यानी Mulk Raj Anand जी को साहित्य अकेडमी अवार्ड इनमें से किस ऑटोबायोग्राफिकल वर्क के लिए मिला था। तो दोस्तों Mulk Raj Anand जी को जो साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था वो उनके वर्क मॉर्निंग फेस के लिए मिला था और ये इनको मिला था 1971 में। तो ये इनका एक ऑटोबायोग्राफिकल वर्क है। तो ऑप्शन जो यहाँ पर बी है मॉर्निंग फेस इज़ करेक्ट। और ये साहित्य अकेडमी अवार्ड इनको 1971 में मिला था, मीन्स 1971 में मिला था। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि Mulk Raj Anand wrote dash in Gandhi's आस, साबरमती आश्रम, यानी कि Mulk Raj Anand जी ने इनमें से क्या लिखा था जब वो गांधी जी के साबरमती आश्रम में थे। तो दोस्तों जब Mulk Raj Anand जी 1932 में जब गांधी जी के साबरमती आश्रम में ठहरे थे, लगभग 3 महीने के लिए ठहरे थे, तो वहाँ पर इन्होंने अनटचेबल जो उनकी नॉवल है उसको दोबारा से लिखा था। तो यहाँ पर जो पहला वाला ऑप्शन है अनटचेबल इज़ करेक्ट। और जो नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें पूछा जा रहा है कि Mulk Raj Anand was the chairman in, यानी कि Mulk Raj Anand जी इनमें से किसके चेयरमैन भी रहे हैं। तो दोस्तों इसका जो आंसर है वो ललित कला अकेडमी है, क्योंकि Mulk Raj Anand जी ललित कला अकेडमी के चेयरमैन रहे हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर डी वाला करेक्ट है, ललित कला अकेडमी। और जो नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इसमें पूछा जा रहा है कि Mulk Raj Anand डाइड ऑफ, यानी Mulk Raj Anand जी की जो निधन हुआ था वो क्यों हुआ था। तो दोस्तों उनको निमोनिया हो गया था और निमोनिया के कारण उनकी डेथ हो गई थी। और Mulk Raj Anand जी की डेथ दोस्तों 28 सितंबर 2004 में हुई थी। और जब ये इनकी डेथ हुई थी तो ये 98 इयर्स के थे। तो दोस्तों ये कुछ क्वेश्चंस थे आपके ऑब्जेक्टिव टाइप Mulk Raj Anand ji के लाइफ और वर्क से। तो दोस्तों मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।